आज का टीचिंग में ये हमने हमने जो आ, पता लगाया वो हम आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। वो ये है कि जब रैमसेस टू रैमसेस टू कौन था? रैमसेस कौन था? वो फेरो था उस वक्त के समय जब मूसे और इज़राइल के लोग इजिप्ट में थे। उसका Sarcophagus, अब Sarcophagus हम लोग आ, सब जानते हैं, लेकिन फिर भी कभी-कभी हम लोग भूल जाते हैं कि Sarcophagus क्या है। Sarcophagus वो हिस्सा है कफन का जो पुराने समय पे लोग बनाते थे, या तो पत्थर का बनाते थे और उस पे कुछ ना कुछ डिज़ाइन बनाते थे, कभी बाइबल के वर्सेस लिखे जाते थे। और ये Sarcophagus पाया गया है इजराइल में। ये देखिए, ये पत्थर जब रैमसेस मरा और फेरो के लोग जब वो लोग मरते थे तो उनको पिरामिड्स में बड़े-बड़े कमरे बना के रखे जाते थे उसमें, और उसके साथ खाना पीना मतलब धान, चावल और दूसरे प्रकार की चीज़ें वो लोग कॉर्न वगैरह जो खाते थे वो बड़े-बड़े बर्नियों में रखे जाते थे कि उनका विश्वास कि अब, कि जब अब तो वो यहाँ पे मर गए हैं लेकिन और भी जर्नीज उनको करनी है आगे, तो उनके लिए खाना पीना काफ़ी होना चाहिए। लेकिन जब ये बॉडी पाई गई तो ये फेरो की बॉडी, उन लोग का कॉफिन बनता था कि पहले सोने के कॉफिन में डाला जाता था फेरो को, फिर उसके बाद एक पत्थर के कॉफिन में, और एक और तीसरा मार्बल का कॉफिन होता था जिसके ऊपर ये पत्थर लगाया जाता था ताकि उसका ममी का शेप, और कैसा ममी, ममी मतलब जो इंसान मर गया है इजिप्ट में वो लोग उसको ममी बोलते थे और अभी भी बोलते हैं, वो बनाया जाता था। तो उसमें उसका शरीर नहीं पाया गया। लगता ऐसा है, खुदाई वालों का कहना है, एक्सकवेशनिस्ट वालों का कहना है कि उस वक्त बहुत ऐसी चोरी होती थी कि जब वो फेरो मर गया, और क्योंकि उसके साथ बहुत ढेर सारा धन दौलत, बहुत सोना चांदी रखा जाता था कि उसके काम आएगा बाद के लिए, बहुत चोरी होती थी। लोग कोई ना कोई तरह से अंदर जाते थे और ये सब सोने की चोरी करी जाती थी। लेकिन एक और चीज़ उनको पता चला बाद में कि जो प्रीस्ट वहाँ के जो होते थे वो प्रीस्ट लोग भी आ, उसका Sarcophagus निकाल के अपना डिजाइन और अपना नाम लिख करके अपने लिए यूज करते थे। तो ये यहाँ पे बहुत खुदाई हो रही थी इसराइल में समुंदर के पास, और वहाँ पे धोखे से उनकी मशीन्स ऐसे हार्ड चीज पे, कोई कड़क चीज पे उनको लगा और उन्होंने जब खोदा तो देखा कि वहाँ बहुत बड़ा गुफा बना हुआ है अंदर, और ये Sarcophagus मिला उनको वहाँ पे, और बहुत दूसरे प्रकार के धन मिले। जो धन मतलब एक एक्सकवेशन के लिए जो खुदाई करा उनके लिए ये बहुत बड़ा धन है कि मटके अलग अलग प्रकार के डिजाइन के। अब देखिए एक तो आदमी वहाँ पे बैठा हुआ है, उसके साथ इन लोगों ने फोटो खींची है कि ये जो मटके अलग अलग प्रकार के मटके जो इनको मिले, तो उस पे उन लोगों ने जो पढ़ाई लिखाई करी तो पता चला कि साढ़े तीन हजार साल पहले यीशु के तीन तीन हजार या साढ़े तीन हजार साल पहले यीशु के, that is BC में लोग जो यहाँ पे इजिप्ट के कनान के ऊपर राज कर रहा था और उन लोग बहुत ट्रैवल करते थे कोस्ट में, जो जो जगहें हैं जैसे साइप्रस है, लिबिया है, लेबनान है, ये सब कोस्ट में, तो उन लोगों का सामान ले जाना और लाना का ट्रेड होता था कि ये चीज़ें लेके जाते थे, वहाँ से चीज़ें आती थी। बिल्कुल जैसे हम लोगों ने पहले देखा कि कि सोलोमन के समय पे कैसे बहुत ट्रेड होता था, बहुत चीज़ें इंडिया भी आती थी। और हम लोगों ने ये देखा कि नाला सोपारा हिंदुस्तान में से बहुत चीज़ें गई वहाँ पे और वहाँ की चीज़ें यहाँ आती थी। तो इस वक्त जब कनान जब रूल उसका हो रहा था इजिप्ट का, तो बहुत चीज़ें, तो उन लोगों ने ये जो मटके वगैरह पाए हैं, बाद में पढ़ाई लिखाई करके उन्होंने देखा कि ये मटके वगैरह अलग अलग जगहों से आए हैं और बहुत शरीर भी इसमें पाई गई हैं, बहुत जो लोगों ने अपने लोगों को वहाँ पे दफनाया गया है, Dead bodies जो दफन करके उन लोग के भी बॉडीज वहाँ पे पाई गई हैं।
Dead bodies.
तो बहुत लोगों ने अपने लोगों को वहाँ पे दफनाते थे, किस रीजन से पता नहीं। जो कि तीर कमान चलाते हैं और उसके सामने एक एरो होता है, वो भी प्रकार प्रकार के एरोज मिले, तो उनसे उन लोग को पता चला कि कोई वहाँ पे बड़े वॉरियर्स थे, बड़े लड़ाई करने वाले लोग थे, वो भी मरे होंगे, तो उनकी भी चीजें वहाँ पे पाई गई हैं। तो ये बहुत चीजें वहाँ पे पाई और अभी इतने सालों के बाद उनको समझ में आया है कि बहुत दूसरे जगहों के जो एक्सकवेशन करने वाले हैं, आजकल एक्सकवेशन सब तरफ हो रहा है, हिंदुस्तान में भी बहुत हो रहा है, स्पेन में हो रहा है, फ्रांस में हो रहा है, तो उन लोग लिख रहे हैं यहाँ पे यूनिवर्सिटी ऑफ टेल अवीव को कि हम लोगों को भी भाग लेने दो इसमें, जो तुम लोगों ने इतना बड़ा फाइंड किया।
हाँ।
ये बोले कि इतनी जल्दी से इस तरह की चीज मिलती नहीं है कि एक खंबा लगा हुआ है उसको सपोर्ट करने के लिए, और ये जो पाया है उन लोगों ने, तो ये बहुत बड़ा फाइंड है।
एक्सकवेशन लोगों के लिए, जो खुदाई करने वाले के लिए, उन लोग के लिए बहुत ही बड़ी चीज है। तो ये उन लोगों ने पाया है कि ये उस वक्त का समय है। तो ये जो Pharaoh था, ये उस वक्त का Pharaoh था जब मोशे उसके सामने जाता है और बोलता है मेरे लोगों को जाने दो। ये परमेश्वर उन लोगों को वहां से लेके आता है। ये उस टाइम का Pharaoh का Sarcophagus पाया गया है। तो ये बहुत बड़ा फाइंड है।
Amen.
एंड बिल्कुल जो बाइबल में जो लिखा है इन लोगों के बारे में, तो ये पाने से बहुत कंफर्मेशन होता है।
First world is in this world of
So that's all for today. Shalom and God bless.